नमस्कार मैं हूँ प्रशान्त भारतवाज और आप देख रहे हैं निउस्रूम पोस्ट पाकिस्तान में हर दिन लगता है कि बस आज नई सरकार बन जाएगी लेकिन शाम होते होते बैठकों के अजीबों गरीब दौर चलते हैं और फिर उसके बाद बात कल पड़ टाल दी जाती है चुनाब हुए 15 दिन हो गए तब अब कहीं जाकर मोटा माटी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बीच में सरकार बनाने को लेकर कुछ ठोस सहमती तो बन गई लेकिन वो भी अभी तक अमल में नहीं आ पाई है हमने भी आपको बताया था कि शहवाज शरीफ देश के नई प्रधानमंतरी बनने वाले हैं और आसिफ अली जर्दारी राष्ट्रपती का पद समा लेंगे लेकिन इस सत्ता की जद्दो जहद के बीच इमरान खान की पार्टी पाकिस्तान तहरी के इनसाफ पीमल एन और पीपीपी की गडबंदन वाली सरकार को धांदली की सरकार कह रही है पीटी आई का मानना है कि उसके आजाद उम्मीदवारों को जनता ने जिता दिया लेकिन चुनाओं में बड़े पैमाने पर धांदली करके उन्हें हरवा दिया गया अब इमरान खान इस आरोप को लेकर के दुनिया के उस संस्थान के पास पहुँचने वाले हैं जिसके दरवाजे पर नई सरकार को दस्तक देनी ही पड़ेगी हम बात कर रहे हैं IMF की IMF याने International Monetary Fund याने वही संस्था जो पाकिस्तान को भीख के रूप में बेल आउट पैकेज देती है अंतराश्ट्रिय मुद्राकोश के एक पैकेज से दूसरे पैकेज की बदौलत पाकिस्तान की अर्थवेवस्था की गाड़ी आगे बढ़ती है और ये कोई नई बात नहीं है पाकिस्तान को आई तरह से IMF की लद लग चुकी है इमरान खान इस बात को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं इमरान फिलाल जेल में बंद है और साइफर से लेकर के तोशा खाना मामले में भी वो सजा काट रहे हैं IMF को जेल से ही उन्हों वो एक पत्र लिखने वाले हैं जिसमें पाकिस्तान की सरकार से कोई भी बात चीत करने से पहले आठ फरवरी के चुनाव नतीजों की स्वतंत्र ओडिट की मांग वो करेंगे बीते साल गर्मियों के दिन थे जब अंतरराश्ट्रिय मुद्राकोश ने एक बेलाउट पैकेज पाकिस्तान के लिए जारी किया था इसी की बदोलत पडोसी देश पाकिस्तान डिफॉल्ट होने से बच गया लेकिन अब एक अर्चन है आईमेफ का कारेकरम अगले महीने खत्म होने वाला है और नई सरकार को एक लंबे समय तक अर्थविवस्था की बहतरी के लिए आईमेफ से एक मुकमल बादचीत की दरकार होगी पाकिस्तान की अर्थविवस्था फिलाल साड़े 300 अरब डॉलर की है लेकिन वो भयानक महंगाई और विदेशी मुत्रा की कमी से जूज रहा है इमरान ने इसी आईमेफ से गुहार लगाई है कि बादचीत नए सिरे से शुरू हो उससे पहले चुनाव की आडिट होनी चाहिए इमरान खान के वकील अली जफर ने आईमेफ और यूरोपियन यूनियन जैसी संस्थाओं के इस प्रावधान को भी हाइलाइट किया कि ये संगठन केवल इसी शर्थ पर आर्थिक मदद देते हैं जब उस देश में स्वतंत्र और निश्पक्ष चुनाव हुए हो और मुल्क एक अच्छे शासन और लोक तंत्र की तरफ आगे बढ़ रहा हूँ लेकिन क्या आईमेफ इमरान खान की पार्टी की इस अरजी पर गौर करेगा या नहीं ये देखने वाली बात होगी तो इस वीडियो में मेरे साथ फिलाल इतना ही आपको अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक शेयर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ नमस्कार